हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे इस YouTube channel learn with Ganesh में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूं। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि GS master सर द्वारा ncert saar sangrah का एक एपिसोड चलाया जा रहा है, जिसमें डेली वो 11 टॉपिक्स देते हैं। चूँकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास अभी बुक्स अवेलेबल नहीं है, तो मेरा ये प्रयास है कि इस वीडियो के माध्यम से जितने भी daily topics GS master sir द्वारा दिया जाता है वो सारे टॉपिक्स सभी स्टूडेंट्स के पास पहुंच सके। तो अभी तक अभी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज हम करने वाले हैं GS master सर द्वारा दिया गया सातवां टॉपिक, यानी सातवां जो वीडियो था, तो उसमें ग्यारह टॉपिक्स दिए थे, उन ग्यारह टॉपिक्स को हम देखेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। और आज का पहला जो टॉपिक था वो था सातवीं अनुसूची। तो इसको शुरू करते हैं। सातवीं अनुसूची के प्रमुख विषय पॉलिटी का है ये। भारतीय संविधान के अंतर्गत सिविल प्रक्रिया संहिता किस सूची का विषय है? तो ये समवर्ती सूची का विषय है। जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन तथा आपराधिक मामले भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में सम्मिलित है। नेक्स्ट है, शिक्षा किस सूची का विषय है? तो शिक्षा जो है वो समवर्ती सूची का विषय है। प्रारंभ में शिक्षा राज्य सूची का विषय था, परंतु इसे बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था। आगे देखते हैं, भूमि सुधार किस सूची के अंतर्गत शामिल है? तो भूमि सुधार का जो विषय है वो है राज्य सूची के अंतर्गत। रेलवे पुलिस किस सूची का विषय है? यहाँ पर रेलवे और पुलिस एक साथ है, अलग-अलग नहीं है। रेलवे अलग और पुलिस अलग नहीं है, बल्कि रेलवे पुलिस जो है वो किस सूची का विषय है? तो ये है राज्य सूची का विषय। आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? तो ये है समवर्ती सूची का विषय। कृषि भारतीय संविधान की किस सूची से संबंधित है? तो कृषि का जितने भी मामले हैं वो राज्य सूची से संबंधित है। पंचायती राज किस सूची से सम, में सम्मिलित है? तो वो है राज्य सूची में। दोस्तों, ये मेरा एक छोटा सा प्रयास है कि जिन भाइयों के पास अभी तक ncert saar sangrah की बुक्स नहीं है, उन लोगों के पास कम से कम ये टॉपिक्स पहुंच जाएं और वो भी अपनी तैयारी, जो bpsc की तैयारी करना चाह रहे हैं या पीटी एनपीटीसी की या फिर जो भी एसआई, बिहार एसआई दरोगा के जो एग्ज़ाम्स आ रहे हैं अभी, तो जो भी व्यक्ति, जो भी स्टूडेंट से मेरे प्यारे भाइयों तैयारी करना चाहते हैं, उनके लिए मेरा ये छोटा सा प्रयास है कि उनको ये नोट्स पहुंच जाए। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि बहुत सारे लोगों के पास ये पहुंच सके और इससे बहुत ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सके।
दंड प्रक्रिया भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची थर्ड यानी समवर्ती सूची में शामिल है। विवाह, विवाह विच्छेद यानी तलाक और गोद लेना आदि संविधान की सातवीं अनुसूची में किसके अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं? तो ये सूची तीन यानी कि समवर्ती सूची में शामिल किया गया है इनको। दोस्तों, आपको पता होगा कि हमारे भारतीय संविधान का जो भाग है, सातवां भाग, सातवें भाग में अनुसूचियों का वर्णन किया गया है, उसमें तीन अनुसूचियां दी गई है। और आपको पता होगा कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची जो है हमारे तीन प्रमुख सूचियां हैं। इसके अलावा एक अपशिष्ट सूची भी है। संघ सूची पर कानून जो है वो केंद्र सरकार द्वारा बनाया जाता है यानी संसद द्वारा बनाया जाता है। राज्य सूची पर कानून राज्यों द्वारा और समवर्ती सूची पर कानून राज्य और केंद्र दोनों द्वारा बनाया जाता है। तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा कलेक्शन दिया गया है कि राज्य सूची में कौन-कौन से विषय हैं, केंद्र सूची में कौन-कौन से विषय हैं और समवर्ती सूची में कौन-कौन से विषय शामिल हैं। तो हम पहले देखते हैं संघ सूची यानी कि केंद्र सूची के विषय। इस पर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? तो केंद्र के पास। इसमें प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, नागरिकता, संचार व डाक, तार, निगम कर, सेवा कर, युद्ध और शांति, सीमा शुल्क व निर्यात शुल्क, बीमा, प्रत्यर्पण, शेयर बाजार, अंतर्राष्ट्रीय संधि और करार, रेलवे, मुद्रा, रिजर्व बैंक। इसका मतलब यह है कि जितने भी अंतर्राष्ट्रीय महत्व के मुद्दे हैं वो सारे अंतर्राष्ट्रीय महत्व के मुद्दे किसके पास हैं? तो वो है केंद्र सरकार के पास। इसके अलावा देखें तो रेलवे, मुद्रा, रिजर्व बैंक, समुद्री व हवाई मार्ग, विदेशी ऋण, विदेशी व्यापार, लॉटरी, आयकर, जनगणना, डाक व बचत बैंक, स्टॉक एक्सचेंज, ये सारे जो विषय हैं वो किसके पास है? तो ये सारे विषय केंद्र सरकार के पास है और इसके ऊपर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार यानी कि संसद के पास है। अगर हम बात करें तो संघ सूची में यानी केंद्र सूची में हंड्रेड विषय हैं, राज्य सूची में इकसठ और समवर्ती सूची में फिफ्टी टू यानी कि बावन विषय शामिल है। आगे हम बात कर लेते हैं राज्य सूची के विषयों की। तो राज्य सूची में आपको पता है कितने विषय हैं, तो वो हैं इकसठ। कौन कौन से हैं? लोक व्यवस्था, पुलिस। पुलिस की बात जहां हम करते हैं तो रेलवे पुलिस और ग्राम ग्रामीण पुलिस, ये दोनों पुलिस शामिल है। कारागार यानी जेल, भूमि, स्थानीय स्वशासन, प्रादेशिक लोक सेवा, लोक स्वास्थ्य, बाजार एवं मेले, सट्टा व जुआ, कृषि भूमि पर संपदा शुल्क, पशुपालन व सिंचाई, कृषि आय पर कर, इसके अलावा गैस, शराब, मनोरंजन, भू राजस्व या लगान, विद्युत पर कर, पथकर यानी टोल टैक्स, प्रति व्यक्ति कर और विलासिता की वस्तुओं पर कर आदि। दोस्तों ये मैं इसलिए बस खाली रीड कर रहा हूँ क्योंकि इसमें समझाने लायक कुछ नहीं है, ये आपको याद करना पड़ेगा। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर मैं पीडीएफ जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके आसानी से पढ़ सकते हैं। अगर हम बात कर, करें समवर्ती सूची की, तो समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? बावन विषय हैं। कौन-कौन से हैं? दंड विधि या विधि प्रक्रिया विधि, आर्थिक व सामाजिक योजनाएं, शिक्षा, वन, विवाह एवं विवाह विच्छेद, कारखाने, मजदूर संघ, खाद्य पदार्थों और अन्य पदार्थों पर आप, आप अपमिश्रण, जनसंख्या नियंत्रण व परिवार नियोजन, न्याय व प्रशासन, संपत्ति का अर्जन व अधिग्रहण, विद्युत, वाट व माप, वन्य जीव जंतुओं का संरक्षण, समाचार पत्र, पुस्तक, पुस्तकें व मुद्रा, मुद्रा, मुद्रणालय, स्वच्छता व औषधालय, औद्योगिक विवाद, उत्तराधिकार, विधि वित्त या चिकित्सा वृत्तियाँ, कीमत नियंत्रण, जन्म मरण पंजीकरण इत्यादि। ये सारे कौन से हैं? तो ये सारे समवर्ती सूची के विषय हैं। इसके अलावा जो भी विषय इनसे बच जाता है, या तो वो केंद्र सूची में शामिल नहीं हुआ, या राज्य सूची में शामिल हुआ, या समवर्ती सूची में शामिल नहीं हुआ, उन विषयों को अवशिष्ट सूची में डाल दिया गया है और उन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है। एक चीज़ और, समवर्ती सूची के विषय पर जैसा कि आपको पता है कि केंद्र और राज्य दोनों ही कानून बना सकते हैं, लेकिन अगर कंट्राडिक्शन आ जाए, दोनों में विभेद उत्पन्न हो जाए, तो ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए कानून मान्य होंगे। ठीक है, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा पॉलिटी का सेक्शन था। आगे आते हैं, आगे हम बात करते हैं, ये है हमारा ज्योग्राफी का सेक्शन, इंडियन ज्योग्राफी, भौतिक विभाजन, भारतीय उपमहाद्वीप। हालांकि इससे आगे का पार्ट दिया गया है और मैंने इसको कवर इसलिए किया है क्योंकि बीच में से शायद चीज़ें समझ नहीं आती, इसलिए मैंने इसको पूरा ले लिया है। अभी तक आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आने वाले हर एपिसोड्स के ऊपर ये वीडियोस बनाता रहूँगा और आपके पास ये सारी चीज़ें पहुँचाता रहूँगा। और हाँ, जिन दोस्तों के पास ये अवेलेबल सुविधाएं नहीं हैं उनके पास ज़रूर ये वीडियो शेयर कीजिएगा प्लीज़। तो चलिए हम शुरू करते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः किस भूखंड का भाग था? गोंडवाल, गोंडवाना लैंड। भारत में उपलब्ध पूरा चुंबकीय परिणामों से संकेत मिलते हैं कि प्राचीन काल में भारतीय भूखंड उत्तर दिशा की ओर विस्थापित हुआ है।
भूगर्भिक संरचना की दृष्टि से भारत को मुख्यतः तीन भागों में बांटा जा सकता है। भारत को कितने भागों में? तीन भागों में। हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, उत्तर का मैदानी भाग और दक्षिण का प्रायद्वीपीय भाग। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हिमालय पर्वतीय क्षेत्र। तो दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में एक बेसिक सा जानकारी देना चाहूँगा ताकि आप इस चीज़ को बहुत ही अच्छे से समझ पाएँ। ठीक है, हिमालय वाला जो टॉपिक है, हिमालय जो है पूरब से पश्चिम में फैली हुई सबसे लंबी पर्वतमाला है। इसके अलावा हिमालय की लंबाई जो है वो 25 किलोमीटर है पूरब से पश्चिम की ओर। जम्मू कश्मीर से हिमालय पर्वत का विस्तार जम्मू कश्मीर के नंगा पर्वत से लेकर अरुणाचल प्रदेश में नामचा बरवा पर्वत तक है। ठीक है, पश्चिम में हिमालय की चौड़ाई अधिक है जबकि पूरब में ऊंचाई अधिक है। ठीक है, क्या कह रहा हूं मैं, पश्चिम में हिमालय की चौड़ाई अगर आप देखेंगे तो कश्मीर के साइड का जो इलाका है वहाँ पर कश्मीर के साइड पर हिमालय की चौड़ाई ज़्यादा है, ऊंचाई कम है। लेकिन अब जब पश्चिम की तरफ जाएंगे, अरुणाचल प्रदेश और नेपाल की तरफ जब आएंगे तो वहाँ आप देखेंगे कि वहाँ पर ऊंचाई अधिक है। तो पश्चिम में हिमालय की चौड़ाई अधिक है जबकि पूरब में ऊंचाई अधिक है। ठीक है, पाकिस्तान में पाकिस्तान में हिमालय को सुलेमान पर्वत के नाम से जानते हैं। किस नाम से? सुलेमान पर्वत। जबकि आप अफगानिस्तान में इसे हिंदू कुश पर्वत के नाम से जानते हैं। अफगानिस्तान में हिंदू कुश पर्वत, पाकिस्तान में सुलेमान पर्वत। अरुणाचल प्रदेश में इसे पटगाई पटकाई बुम पटकोई बुम पहाड़ी के नाम से जानते हैं और म्यांमार में इसे अराकान योमा के नाम से जानते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आप इसको याद रखिएगा। इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि हिमालय की उत्पत्ति की सबसे अच्छी व्याख्या जो है वो कोबर का भूसन्नति सिद्धांत करता है। ठीक है, कोबर ने भूसन्नति सिद्धांत दिया था जो हिमालय की उत्पत्ति की सबसे बहुत ही अच्छी व्याख्या करता है। और कोबर जो थे वो कहाँ के थे? जर्मनी के थे। इसके अलावा एक और प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, ये हैरी हेस द्वारा थ्योरी दिया गया था, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। ये भी हिमालय पर्वत के सफल व्याख्या करता है कि हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई है, उसका सफल व्याख्या कौन करता है, तो हैरी हेस की प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। ये तो है बेसिक। आगे अब हम बात करते हैं इससे आगे का पार्ट। हिमालय के समानांतर संरचनात्मक भाग, वलयों की तीव्रता तथा निर्माण आयु के आधार पर हिमालय का वर्गीकरण किया गया है और हिमालय को चार भागों में बांटा गया है।
किस आधार पर? निर्माण आयु के आधार पर। पहला है ट्रांस हिमालय, जो तिब्बत का क्षेत्र है। दूसरा है बृहद हिमालय, जिसको हम महान हिमालय के नाम से भी जानते हैं। तीसरा है लघु हिमालय या मध्य हिमालय, और चौथा है बाह्य या उप हिमालय, या फिर हम इसको शिवालिक हिमालय के नाम से भी जानते हैं। शिवालिक हिमालय जो है सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है और ट्रांस हिमालय जो है सबसे पुराना, यानी कि सबसे पुराना हिमा पर्वत श्रृंखला है ये। ठीक है, आगे हम देखते हैं। अब ये तो था थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब देख लेते हैं हम ncert saar sangrah में क्या-क्या दिया हुआ है। हिमालय का निर्माण समानांतर वलय श्रेणियों से हुआ है। इनमें प्राचीनतम श्रेणी कौन सी है? तो वो है बृहद हिमालय। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे विस्तारित समतल मैदान को क्या कहा जाता है? भावर। हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश कौन सा है? तो वो है शिवालिक। शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में स्थित भावर क्षेत्र किस संरचना का उदाहरण है? गिरिपद की स्थिति का। शिवालिक श्रेणी की औसत ऊंचाई कितनी है? तो वो 600 से 1200 मीटर के बीच में इसकी औसत ऊंचाई है। आगे अगर हम बात करें, लघु हिमालय किन श्रेणियों के मध्य स्थित है? तो लघु हिमालय जो है वो महान हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच में स्थित है। हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो मैंने बताया अभी आपको शिवालिक। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य कौन सी पर्वत श्रेणी स्थित है? तो वो है सतपुरा, सतपुड़ा श्रेणी। विश्व की सर्वाधिक तीव्र ढाल वाली चोटी राकापोशी लद्दाख श्रेणी पर स्थित है। आगे हम देखते हैं, हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी कौन सी है? यहाँ पर हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी पूछा है, हिमालय की सबसे ऊंची चोटी नहीं पूछा। तो हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी कौन सी है? हिमाद्री या बृहद हिमालय। बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? इकसठ सौ मीटर। पीर पंजाल श्रेणी किस राज्य में अवस्थित है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। पूर्वी हिमालय की तुलना में पश्चिमी हिमालय में ट्रायंगल की ऊंचाई कम है। उत्तराखंड के तापाल तोड़ कुएं किस भाग में पाए जाते हैं? तराई भाग में। अक्साई चीन किस क्षेत्र का भाग है? तो लद्दाख का। आगे देखते हैं हम, पश्चिमी हिमालय प्रदेश के प्रमुख प्राकृतिक संसाधन क्या है? तो पश्चिमी हिमालय प्रदेश के प्रमुख प्राकृतिक संसाधन है वो है वन। भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? वो है अरावली। अरावली श्रेणियों की अनुमानित आयु कितनी है? तो वो है 600 से 570 मिलियन वर्ष। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है।
अरावली किस प्रकार की पर्वत श्रेणी है? तो वो है अवशिष्ट पर्वत। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुड़ी, जो केरल में है, जो अन्नामलाई पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है और ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी भी मानी जाती है। कौन सी? अनाईमुड़ी। नीलगिरी पर्वतमाला का विस्तार किन राज्यों में है? तो नीलगिरी पर्वत जो है तमिलनाडु एवं केरल में विस्तृत है। महाराष्ट्र एवं कर्नाटक के मध्य स्थित पश्चिमी घाट को किस नाम से जाना जाता है? तो वो कोंकण घाट के नाम से जाना जाता है। इलायची की पहाड़ियाँ यानी कार्डमम माउंटेन्स किन राज्यों के मध्य सीमा बनाती है? तो केरल एवं तमिलनाडु के मध्य ये सीमा बनाती है। सेवराई की पहाड़ियाँ इंपॉर्टेंट है, किस राज्य में स्थित है? तो वो है तमिलनाडु में। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट परस्पर नीलगिरी पहाड़ियों पर मिलती है। भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? तो वो आपको पता होगा के टू गॉडविन ऑस्टिन, जो छियासी सौ ग्यारह मीटर ऊंची है। नेक्स्ट देखते हैं हम आगे। यहाँ पर ये मैप दिया हुआ है, आप चाहें तो इसको आसानी से देख सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि पश्चिमी जो पार्ट है इधर ये वाला, यहाँ पर हिमालय की चौड़ाई जो है वो ज़्यादा है और यहाँ पर अगर आप देखें पश्चिम की तरफ तो यहाँ पर ऊंचाई अधिक देखने को मिलती है। यहीं पर जो सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, मकालू, कंचनजंगा, अन्नापूर्णा, ये सारे कहाँ पर है? पश्चिम की तरफ ही देखने को मिलता है, सॉरी पूरब की तरफ। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम जरा। माना दर्रा उत्तराखंड को किससे जोड़ता है? तो वो तिब्बत से। नंदा देवी शिखर किस राज्य में अवस्थित है? उत्तराखंड में। अरावली श्रेणी की का उच्चतम पर्वत शिखर कौन सा है? वो है गुरु शिखर, 1122 किलोमीटर है, वो राजस्थान में स्थित है। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा किस प्रदेश में स्थित है, किस देश में स्थित है? तो म्यांमार में। आपको पता है कि हिमालय श्रेणी को म्यांमार में अराकान योमा के नाम से जाना जाता है।
देख लेते हैं इसको भी जरा। उत्तराखंड में कोणधारी वनों एवं छोटे छोटे घास के मैदानों को बुग्याल या प्यार के नाम से जाना जाता है। आगे देख लेते हैं जरा सा। कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है स्थित है? तो ये धौलाधार एवं पीर पंजाल के मध्य स्थित है। पालगढ़ दर्रा किन पहाड़ियों के मध्य स्थित है? तो नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच में स्थित है। नाथुला दर्रा किस राज्य में है? सिक्किम में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। आगे देखते हैं हम, लिपुलेख माना व नीति दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? तो वो है उत्तराखंड में। रोहतांग दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? हिमाचल प्रदेश में। पूर्वी हिमालय में औसत हिमरेखा 3500 मीटर तथा पश्चिमी हिमालय में 2500 मीटर ऊंचाई पर पाई जाती है। भारत का सबसे बड़ा हिमनद यानी ग्लेशियर कौन सा है? तो वो है सियाचिन ग्लेशियर, जो कहाँ पर है? लद्दाख में स्थित है। चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? केदारनाथ मंदिर के उत्तर में यानी उत्तराखंड में ये स्थित है। मेघालय का पठार किसका भाग है? तो ये प्रायद्वीपीय भारत का भाग है। भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत किस काल में निर्मित हुए? तो ये पैलियोजोइक महाकल्प में निर्मित हुआ है। अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो मालवा का पठार स्थित है। अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के बीच में मालवा का पठार है। दंडकारण्य क्षेत्र कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के मध्यवर्ती भाग में दंडकारण्य क्षेत्र पाया जाता है। लघु हिमालय एवं शिवालिक श्रेणी के मध्य में विस्तृत समतल संरचनात्मक स्थल को पूरब में द्वार तथा पश्चिम में दून के नाम से जाना जाता है। भारत का औसत समुद्री तल किस घाट से मापा जाता है? तो ये किससे मापा जाता है? चेन्नई से। भारत की समुद्र तट रेखा की कुल लंबाई कितनी है? तो ये है 7517 किलोमीटर लगभग लगभग। भारत के तटीय राज्यों में से किसकी सीमा सबसे लंबी है? तो ये है गुजरात की। गुजरात एक ऐसा राज्य है जिसकी तटीय सीमा जो है सबसे लंबी है। भारत में के कितने राज्य समुद्री तटरेखा से संलग्न हैं? तो वो हैं नौ राज्य। कौन कौन से हैं? गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पंजाब। ये नौ राज्य हैं जिनकी सीमा जो है वो तटों से लगती है। प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर नाम किसका सूचक था? तो ये हिंद महासागर का।
तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के समुद्री तट का क्या नाम है? कोरोमंडल तट। कन्याकुमारी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ये केप केमोरिन के नाम से जाना जाता है। अब हम बात करते हैं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा ताकि आप इसको अच्छे से समझ सकें। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के मध्य में एक सक्रिय समुद्र को 10 डिग्री चैनल कहा जाता है। अगर हम देखें इसको, क्योंकि यहाँ से कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अक्सर कंफ्यूजन क्रिएट करता है। सबसे ऊपर जो है, ऐसे मैं थोड़ा सा ऊपर से नीचे की ओर इस तरीके से एक समझाने की कोशिश करता हूँ आपको। चलिए देखते हैं यहाँ पे सबसे ऊपर जो है ये है उत्तरी अंडमान, ठीक है। उसके बाद आता है मध्य अंडमान, फिर आता है दक्षिणी अंडमान, फिर फिर आता है लिटिल अंडमान, ठीक है। यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, सॉरी ये बार बार उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, उसके बाद में आता है दक्षिणी अंडमान, फिर आता है लिटिल अंडमान, ठीक है, लिटिल अंडमान, लिटिल। तो उत्तरी अंडमान की जो सबसे या फिर अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी जो है उसका नाम है सैडल पीक। और सैडल पीक कहाँ पर है? तो उत्तरी अंडमान पर स्थित है। मध्य अंडमान अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है। ध्यान रखिएगा, एक एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, नोट डाउन कर लीजिएगा। सबसे पहले उत्तरी अंडमान, फिर मध्य अंडमान, फिर दक्षिणी अंडमान और उसके बाद में लिटिल अंडमान। उत्तरी अंडमान पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी सैडल पीक यहीं पर है। कहाँ पर? उत्तरी अंडमान पर। मध्य अंडमान जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप है। दक्षिणी अंडमान, दक्षिणी अंडमान पर पोर्ट ब्लेयर स्थित है, ठीक है। लिटिल अंडमान, लिटिल अंडमान के नीचे है 10 डिग्री चैनल, ठीक है। यहाँ ये लिटिल अंडमान है, मैं एल लिख देता हूँ, ये बीच में बार बार से यार डिस्टर्ब कर रहा है। ये लिटिल अंडमान है, यहाँ पर है 10 डिग्री चैनल, ठीक है। उसके बाद में आता है कार निकोबार। क्या आता है? कार निकोबार।
फिर आता है ग्रेट निकोबार। कार निकोबार के बाद क्या आता है? ग्रेट निकोबार। आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। और ग्रेट निकोबार के ऊपर यह जो है इंदिरा पॉइंट है, जो भारत का दक्षिणतम बिंदु, सबसे दक्षिणतम बिंदु अगर देखा जाए भारत का तो वो कौन सा है? इंदिरा पॉइंट, जिस जो 6.4 उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। ठीक है, तो आपको पत, क्या क्या मैंने बताया? उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान, लिटल अंडमान, 10 डिग्री चैनल, फिर कार निकोबार और उसके बाद में आता है ग्रेट निकोबार। तो कार निकोबार और लिटिल अंडमान के बीच में 10 डिग्री चैनल स्थित है। ठीक है, चलिए यहाँ तक अगर आप समझ गए होंगे। इसके अलावा एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, नारकोंडम द्वीप जो है यहाँ पर एक सुषुप्त ज्वालामुखी है और एक बैरन द्वीप जो है वो सक्रिय ज्वालामुखी है। सुषुप्त ज्वालामुखी जो है वैसे तो ये शांत रहता है, लेकिन साल में एक आध बार ये यहाँ से जो है ज्वालामुखी ये निकलता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से हम इसको आगे देख लेते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सैडल पीक। और ये कहाँ पर स्थित है? तो उत्तरी अंडमान पर स्थित है। सतलुज एवं सिंधु नदी के मध्य स्थित हिमालय के भाग को कश्मीर हिमालय या पंजाब हिमालय के नाम से जाना जाता है। इसके बारे में भी अभी मैं बताऊंगा जब ये वाला चैप्टर खत्म होगा तब। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम। अगर दोस्तों अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा पहुंच सके। और मेरा ये प्रयास है कि उन दोस्तों के पास ये वीडियो पहुंचे जिनके पास अभी तक ncert saar sangrah की बुक नहीं है और जो बीपीएससी की तैयारी, बिहार एसआई की तैयारी में लगे हुए हैं। तो प्लीज़ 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 वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अंडमान व निकोबार द्वीप समूह स्थित है कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में। अंडमान निकोबार द्वीप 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 समूह में द्वीपों की संख्या कितनी है? तो 572। 10 डिग्री चैनल किन दो द्वीपों को पृथक करता है? तो अंडमान को निकोबार द्वीप समूह से ये अलग करता है। श्रीहरिकोटा द्वीप कहाँ स्थित है? तो पुलिकट झील के समीप। बैरन द्वीप अवस्थित है बंगाल की खाड़ी में। राम सेतु कहाँ से प्रारंभ होता है? तो धनुष कोटि से। लक्षद्वीप कहाँ अवस्थित है? तो अरब सागर में। भारत का कौन सा द्वीप प्रबाल निर्मित है? तो वो है लक्षद्वीप। चलिए मैं थोड़ा सा लक्षद्वीप के बारे में भी आपको बता देता हूँ। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है कौन? लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की राजधानी है कवारती। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा जो द्वीप है वो है एंड्रोथ। क्या नाम है? एन ड्रोत, ड्रोत, एंड्रोत, ठीक है। लक्षद्वीप के सबसे दक्षिण में मिनिकाय द्वीप स्थित है। तो इतनी चीज़ें जो हैं लक्षद्वीप के संदर्भ में आपको पता होनी चाहिए। चलिए अब हम आगे देखते हैं। मिनिकाय द्वीप भारतीय तटरेखा में के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है। भारत एवं श्रीलंका के मध्य कौन सा द्वीप स्थित है? तो वो है पंबन द्वीप। द्वीपों पर बसा हुआ भारत का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? मुंबई। कोरी क्रीक कहाँ स्थित है? कच्छ के रण में, यानी गुजरात के आसपास। सर क्रीक विवाद किन दो देशों के बीच में है? तो भारत एवं पाकिस्तान के बीच में सर क्रीक विवाद है, जो जम्मू के, ये सॉरी कश्मीर, गुजरात के आसपास का एरिया है। बुर्जिल ब बनिहाल दर्रे किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो पीर पंजाल श्रेणी में ये स्थित है। यहाँ पर पर्वत हिमालय के प्रमुख ऊंचे शिखर दिए हुए हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। हिमालय का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? माउंट एवरेस्ट, जो कहाँ पर है? नेपाल में, अट्ठासी सौ अड़तालीस किलोमीटर इसकी ऊंचाई है। भारत में अगर देखा जाए तो काराकोरम, जिसको हम गॉडविन ऑस्टिन या के टू के नाम से जानते हैं, जिसकी ऊंचाई है 8611 किलोमीटर। इसके बाद आता है कंचनजंगा, भारत में है, ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे। मकालू, धौलागिरी, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, कामेत, नामचा बरवा, ये सारे जो हैं, गुरुला मंधाता, ये सारे क्या हैं? तो ये हिमालय की सबसे ऊंची चोटियों में से एक है। तो चलिए आगे हम देखते हैं। अब ये था ज्योग्राफी का, अब आता है वर्ल्ड ज्योग्राफी। इंडियन ज्योग्राफी हमने कर लिया है, Indian polity, Indian geography. Next आता है हमारा वर्ल्ड ज्योग्राफी, जिसमें हमें करना है चट्टाने एवं ज्वालामुखी। देखिए, चट्टानों का वर्गीकरण जो है वो तीन आधारों पर किया गया है, आग्नेय चट्टाने, अवसादी चट्टाने और रूपांतरित चट्टाने। जीवाश्म रहित चट्टाने कौन सी होती हैं? तो आग्नेय चट्टाने जो है, आग्नेय चट्टाने क्या होती हैं? जीवाश्म रहित चट्टाने होती हैं। काली मिट्टी का निर्माण किन चट्टानों के क्षरण से होता है? तो वो आग्नेय चट्टानों के क्षरण से काली मिट्टी का निर्माण होता है। संपूर्ण क्रस्ट के कितने प्रतिशत भाग पर अवसादी चट्टानें विस्तृत है? तो वो है पचहत्तर प्रतिशत भाग पर, यानी कि पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा कौन सी चट्टानें मौजूद हैं? तो वो है अवसादी चट्टानें।
चलिए, आग्नेय चट्टानों के रूपांतरण से निर्मित शैलें, ग्रेनाइट से नीस का निर्माण हुआ, बेलसाइट, एम्फीबोलाइट, बेसाल्ट से सिस्ट। अवसादी चट्टानों के रूपांतरण से निर्मित शैलें, चूना पत्थर व डोलोमाइट से संगमरमर, शैल से स्लेट, बालू का पत्थर से क्वार्ट्जाइट। इसके अलावा है कांग्लोमरेट, कांग्लोमरेट से क्वार्ट्जाइट और बिटुमिन कोयला से ग्रेफाइट व हीरा। रूपांतरित चट्टानों को पुनः रूपांतरण से निर्मित शैलें, स्लेट, फाइलाइट, फाइलाइट, सिस्ट, ग्रेबो से सर्पे, सर्पेंटाइन। आगे देखते हैं, रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति किन चट्टानों से होती है? तो आग्नेय और अवसादी दोनों चट्टानों से रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति होती है। संगमरमर किन चट्टान, किस चट्टान का उदाहरण है? तो वो है रूपांतरित चट्टान का। चट्टानों के निर्माण में आठ प्रमुख तत्व, तत्वों का योगदान होता है। ये कौन-कौन सी होती हैं? ऑक्सीजन, जिसकी मात्रा होती है छियालीस पॉइंट आठ प्रतिशत, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, लोहा, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम एवं मैग्नीशियम। इन आठ तत्वों से मिलकर चट्टानों का निर्माण होता है। और सबसे ज़्यादा क्या होती है? तो ऑक्सीजन, उसके बाद में सिलिकॉन की मात्रा पाई जाती है। आग्नेय एवं अवसादी चट्टानों के संगठन तथा स्वरूप में परिवर्तन से रूपांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। चलिए आगे देखते हैं हम, सर्वाधिक कठोर चट्टानें कौन सी होती हैं? तो रूपांतरित चट्टानें जो हैं सर्वाधिक कठोर चट्टानें होती हैं। पृथ्वी के अंदर पिघले पदार्थ को क्या कहा जाता है? तो इसको कहते हैं मैग्मा। पृथ्वी के आंतरिक भाग में लावा के ठोस होने से निर्मित चट्टान को क्या कहा जाता है? प्लूटोनिक चट्टानें। ओजोस डेल सलाडो ज्वालामुखी किस देश में अवस्थित है? तो वो है अर्जेंटीना एवं चिली में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ज्वालामुखी क्रिया में सबसे अधिक जलवाष्प गैस निकलती है, इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान दीजिएगा जरा। ज्वालामुखी क्रिया में सबसे अधिक जलवाष्प गैस निकलती है। इसके अतिरिक्त carbon dioxide, sulphur dioxide, nitrogen एवं हाइड्रोजन आदि गैसें निकलती है। सक्रियता के आधार पर ज्वालामुखी कितने प्रकार के होते हैं? तो वो तीन प्रकार की होती है, सक्रिय ज्वालामुखी, सुषुप्त ज्वालामुखी और मृत ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी जिसमें से लगातार लावा निकलता रहता है। सुषुप्त ज्वालामुखी जो लंबे समय से सक्रिय नहीं होता है परंतु भविष्य में कभी भी सक्रिय हो सकते हैं, इनको कहा जाता है सुषुप्त ज्वालामुखी। मृत ज्वालामुखी जो बिल्कुल ही वहाँ से मैग्मा वगैरह नहीं निकलता है, बिल्कुल ही शांत होता है, उसको कहा जाता है मृत ज्वालामुखी। ठीक है, चलिए, वैसे ज्वालामुखी जो लंबे समय से सक्रिय नहीं हुए हैं किंतु भविष्य में कभी भी सक्रिय हो सकते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? सुषुप्त ज्वालामुखी। ज्वालामुखी से निकलने वाले पदार्थों को अगर देखें तो ज्वालामुखी से निकलने वाले पदार्थों में को तीन वर्गों में बांटा जा सकता है। सबसे पहला गैस एवं जलवाष्प। ज्वालामुखी उद्भेदन के समय जब ज्वालामुखी फटता है सर्वप्रथम गैस एवं जलवाष्प बाहर आते हैं। इसमें जलवाष्प की मात्रा सर्वाधिक 60 से 90 प्रतिशत होती है। अन्य गैसें CO2, nitrogen, sulphur dioxide आदि प्रमुख होती हैं। इसके अलावा दूसरा जो है विखंडित पदार्थ, इसमें धूल एवं राख से बने चट्टान के टुकड़े, मटर के दाने के आकार वाले टुकड़े जिसको लैपिली, कुछ इंच से लेकर कई फीट तक के व्यास वाले बड़े-बड़े चट्टानों के टुकड़े एवं अपेक्षाकृत बड़े आकार के टुकड़े आदि बाहर धरातल पर निकलते हैं, यानी विखंडित पदार्थ। इसके अलावा लावा, तीसरा जो चीज़ है लावा। ज्वालामुखी उद्गार के समय भूगर्भ में अवस्थित तरल पदार्थ को मैग्मा कहते हैं। जब मैग्मा धरातल पर निस्सृत होता है तो उसे लावा कहा जाता है। जब पृथ्वी के अंदर मौजूद मैग्मा बाहर आकर जब पृथ्वी के ऊपर फैलता है, बाहर निकलता है, तो उसे लावा कहा जाता है। धरातल पर लावा के ठंडा होने के बाद वह आग्नेय चट्टानें कहलाता है और जो लावा जब ठंडा हो जाता है तो यही क्या बनता है? आग्नेय चट्टानें। आगे देखते हैं, किस प्रकार के लावा में सिलिका की अधिक मात्रा पाई जाती है? अम्लीय लावा। अंडमान निकोबार के नारकोंडम द्वीप पर स्थित ज्वालामुखी किस प्रकार का ज्वालामुखी है? तो वो है सुषुप्त ज्वालामुखी। माउंट किलिमंजारो किस श्रेणी की का ज्वालामुखी है? तो ये है शांत ज्वालामुखी। क्या नाम है? माउंट किलिम किलिमंजारो, माउंट किलिमंजारो ये शांत ज्वालामुखी है। विश्व का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो ये है कियालू, जो हवाई द्वीप पर है। हम्म, एक सेकेंड, यस, हमारे सौर मंडल में अब तक ज्ञात सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलंपस मॉन्स है, जो मंगल ग्रह पर स्थित है। सबसे बड़ा जो ज्वालामुखी है वो कौन सा है? ओलंपस मॉन्स, जो कहाँ पर है? मंगल ग्रह पर है। किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? माउंट स्ट्रोम्बोली। इसको क्या कहा जाता है? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ। ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेले, हेलेंस कहाँ स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका में।
अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट किलिमंजारो किस देश में स्थित है? तो वो है तंजानिया में। मौना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है, यह कहाँ स्थित है? हवाई द्वीप में, राज, संयुक्त राज्य अमेरिका में। अंटार्कटिका का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो वो है माउंट एबुर्स या एरेबस। ईरान के दो प्रमुख मृत ज्वालामुखी कौन कौन से हैं? तो वो है देव, देम, देमबंद व कोह सुल्तान। यूरेशियन प्लेट, अफ्रीका व इंडियन प्लेट मध्य महाद्वीपीय पेटी ज्वालामुखी मेखला के अंतर्गत आते हैं। आगे देखते हैं हम जरा सा। ज्वालामुखी शंकु के ऊपर मिलने वाली कीपाकार गर्तनुमा आकृति को क्या कहते हैं? क्रेटर कहा जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका का रेनियर हुड व शास्ता किस ज्वालामुखी श्रेणी का उदाहरण है? तो ये मिश्रित ज्वालामुखी शंकु है। अलास्का जो संयुक्त राज्य अमेरिका के, अमेरिका में है, अलास्का के कटमई पर्वत को दस हजार धुआंरों की घाटी के नाम से जाना जाता है। चलिए आगे देखते हैं हम। ये दे रखा है कुछ विश्व के सक्रिय ज्वालामुखी, यहाँ पर नाम दे रखा है, देश दे रखा है और ऊंचाई दे रखा है। केटोपैक्सी ये कहाँ पर है? इक्वेडोर में। <coughs> क्यूचे बस्काया रूस में है। एक मिनट। ब्रेंगेल पर्वत अलास्का में है, संयुक्त राज्य अमेरिका। कैमरून ये कैमरून में ही है। इरेबस अंटार्कटिका। निरागोंगो ये है इमो क्रेडिट रिपब्लिक ऑफ कांगो। इली इलियामना, इसको आप पढ़ लीजिएगा एक बार क्योंकि बहुत सारे नाम यहाँ पर दिए हुए हैं तो इसमें कुछ समझाने लायक है नहीं। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो ये है कोटोपैक्सी। ज्वालामुखियों को मेखलाबद्ध वर्गीकरण कितने भागों में किया गया है? तो ये किया गया चार भागों में। ज्वालामुखी मेखलाएं, परिप्रशांत महासागरीय मेखला, मध्य महाद्वीपीय पेटी, मध्य अटलांटिक मेखला या मध्य महासागरीय कटक या अंतरा प्लेटीय ज्वालामुखी। तो ज्वालामुखियों को मेखलाबद्ध वर्गीकरण कितने भागों में किया गया? तो चार भागों में किया गया। कौन कौन सा है? तो ये चार यहाँ पर है, ठीक है। क्षारीय लावा शंकु को किस अन्य नाम से जाना जाता है? शील्ड शंकु के नाम से जाना जाता है। चलिए आगे देखते हैं हम। यूनेस्को सूची में शामिल जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कौन कौन सा है? जैव जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ पर है ये देख लेते हैं। नीलगिरी जो है ये यूनेस्को के सूची में जैव मंडल आरक्षित क्षेत्रों में है। केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक में स्थित है। मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु में है। सुंदरबन पश्चिम बंगाल में है। नंदा देवी जो उत्तराखंड में है। नोकरेक जो मेघालय में है। पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है। इसके अलावा सिमलीपाल उड़ीसा में, अमरकंटक और अचानकमर ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में है। ग्रेट निकोबार अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर है। अगस्त्य मलाई ये तमिलनाडु में है और कंचनजंगा जो सिक्किम में है, ठीक है। भारत में प्रथम जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था नीलगिरी में 2000 में। कार कार्टाजेना प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? जैव सुरक्षा समझौता से। किस प्रकार की जैव जैव विविधता का उपयोग प्रजनन कार्यों में किया जाता है? अनुवांशिक विविधता। भारत को सर्वप्रथम किसने जैव भौगोलिक क्षेत्रों तथा जैव भौगोलिक प्रदेशों में विभाजित किया था? रोजर और पनवार ने। अरब अरिवादा क्या है? कछुओं की कुछ प्रजातियों की व्यापक घोंसला घोंसला प्रक्रिया है। पर्यावरण संरक्षण हेतु वर्ष 1961 में स्थापित वर्ल्ड वाइड फंड का मुख्यालय कहाँ पर है? ओस्लो यानी नॉर्वे में है। किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में राष्ट्रीय पार्क स्थित है? तो वो मध्य प्रदेश में है। यूनेस्को ने वर्ष 1971 में अंतर सरकारी वैज्ञानिक कार्यक्रम के रूप में मानव एवं जैव मंडल कार्यक्रम प्रारंभ किया था। चलिए आगे देखते हैं। जैव सुरक्षा का कार कार्टाजेना प्रोटोकॉल किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जाता है? तो पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity किस शहर में स्थित है? जामनगर यानी गुजरात में है।
उड़ने वाली छिपकली जिसे ड्रेको कहा जाता है वह भारत में कहाँ पाई जाती है? पश्चिमी घाट के वनों में। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? नागा अर्जुन सागर, आंध्र प्रदेश में। जिम कार्बेट उत्तराखंड में, जो 1936 में स्थापित हुआ था, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान व प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत अधिसूचित प्रथम टाइगर रिजर्व है। इसके इसके इस पहले इसका नाम हेली राष्ट्रीय उद्यान था। तो जिम कार्बेट जो है वो किस लिए है? टाइगर रिजर्व है ये। विश्व का कौन सा द्वीप केवल पक्षियों के लिए आरक्षित है? तो ये है कजिन द्वीप सेलेस। भारत में पक्षियों का प्रथम बार वनारण्य कहाँ स्थापित किया गया था? बेंदान थंगल, तमिलनाडु में। भारत का प्रसिद्ध नीलगिरी जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र कितने राज्यों में विस्तृत है? तो तीन राज्यों में, तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस जंतु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो बारहसिंगा के लिए प्रसिद्ध है ये। भारत का प्रसिद्ध फूलों की घाटी वाला राष्ट्रीय उद्यान किस क्षेत्र, किन पर्वतारोहियों ने खोजा था? तो ये फ्रैंक स्माइथ और होल्डवर्थ ने खोजा था। किसे गंगा के टाइगर की उपमा दी जाती है? डॉल्फिन को। यहाँ पर कुछ पक्षी अभ्यारण्य दे रखा है, इसके बारे में आप पढ़ लीजिएगा। चलिए इसको पढ़ लेते हैं। घाना पक्षी विहार कहाँ पर है? भरतपुर यानी राजस्थान में है। रंगन थिट्टू पक्षी विहार कहाँ पर है? मांड्या यानी कर्नाटक में है। बेंद बेंदाथंगल पक्षी विहार कहाँ पर है? कांचीपुरम यानी तमिलनाडु में। और नीलापट्टू पक्षी विहार नेरोल नेल्लोर नेल्लोर आंध्र प्रदेश में। सुल्तानपुर पक्षी विहार गुरुग्राम हरियाणा में है। सलीम अली पक्षी विहार ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कहाँ पर है? चुआरो मांडवी नदी के पास गोवा में है। कौंडिया पक्षी विहार चित्तूर आंध्र प्रदेश में है। चिल्का झील पक्षी विहार ये कहाँ पर है? पुरी के पास उड़ीसा में है। और कुमाराकोम पक्षी विहार या बेवनांद पक्षी विहार कहाँ पर है? तो ये है केरल में। तो ये आज हमारा ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का ख़त्म होता है। नेक्स्ट आता है हमारा साइंस के टॉपिक्स, जिसमें हम फिजिक्स देखते हैं, waves and sound, wave speed and sound, तरंगति एवं ध्वनि। दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हाँ, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और उन स्टूडेंट्स के पास ज़रूर शेयर कीजिए जिनके पास अभी तक ncert saar sangrah की बुक नहीं है, क्योंकि उनकी तैयारी भी रुकनी नहीं चाहिए, थमनी नहीं चाहिए।
चलिए शुरू करते हैं। रात्रि दृष्टि उपकरण में प्रयोग की जाने वाली तरंगें कौन सी होती है? अवरक्त तरंगे। दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? 390 से 750 नैनोमीटर के मध्य। आंतों से संबंधित रोगों के निदान में कौन सी किरणों का प्रयोग किया जाता है? एक्स किरणों का उपयोग किया जाता है। कीड़ों तथा क्षति पहुंचाने वाले जीवों को घरों से दूर भगाने के लिए किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? अल्ट्रासोनिक तरंग का उपयोग किया जाता है। समीप आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ जाती है, ऐसा किस कारण होता है? डॉपलर प्रभाव के कारण। क्रिस्टल की संरचना ज्ञात करने के लिए किन कारणों का उपयोग किया जाता है? किन किरणों का उपयोग किया जाता है? तो एक्सरे किरणों का। अनुप्रस्थ तरंगों के उदाहरण और इधर हैं अनुदैर्ध्य तरंगों के उदाहरण। प्रकाश तरंगे जो हैं अनुप्रस्थ अनुप्रस्थ तरंगों के उदाहरण हैं। भूकंपीय तरंगे, डोरी युक्त यंत्रों के में उत्पन्न तरंगे, सितार, गिटार, वीणा, ये सारे क्या हैं? अनुप्रस्थ तरंगे हैं। स्थिर जल में पत्थर फेंकने पर उत्पन्न तरंगे, ये भी कैसी है? अनुप्रस्थ तरंगों के उदाहरण हैं। अनुदैर्ध्य तरंगों के उदाहरण कौन कौन से हैं? तो ध्वनि तरंगे, भूकंप तरंगे में पी तरंगे जो होती हैं और सर्पिल सर्पिलाकार स्प्रिंग में उत्पन्न तरंगे। एक राडार शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाने में कौन सी किरणों का उपयोग किया जाता है? तो रेडियो तरंगों का। पराबैंगनी विकिरण, एक्स किरणों, सूक्ष्म किरणों व गामा किरणों को तरंग तरंग दैर्ध्य में आरोही क्रम क्या है? तो सबसे पहले आता है गामा किरणें, फिर आती है एक्स किरणें, फिर पैराबैंगनी किरणें और उसके बाद में सूक्ष्म किरणें। यहाँ पर दे रखा है प्रमुख विद्युत चुंबकीय तरंगे। विद्युत चुंबकीय तरंगे, यहाँ पर खोजकर्ता, तरंग दैर्ध्य परास और आवृत्ति, और इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है इसके बारे में भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो इसको थोड़ा सा मैं और चलिए, गामा किरणें, इसकी खोज किसने करी थी? हेन, हेनरी बैकुले ने, बैकुरेल। और इसका तरंग दैर्ध्य परास क्या होता है? तो वो होता है टेन की power minus ten M, ten की पावर माइनस टेन एम। और आवृत्ति परास क्या होता है? तो टेन की पावर ट्वेंटी और टेन की पावर ट्वेंटी फोर। इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है? तो इसका उपयोग जो होता है नाभिकीय अभिक्रिया तथा कृत्रिम रेडियो रेडियो सक्रियता में इसका उपयोग किया जाता है। एक्स किरणें, इसकी खोज किसने करी थी? डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने। और चिकित्सा एवं औद्योगिक क्षेत्र में इसका उपयोग किया जाता है। पराबैंगनी किरणें जो है इसकी खोज जोहान रिटर ने किया था, जिसका उपयोग जो है सिकाई करने में, प्रकाश वैद्युत प्रभाव में उत्पन्न करने में एवं जीवाणुओं को नष्ट करने में इसका उपयोग किया जाता है। दृश्य किरणों की खोज न्यूटन ने की थी और इनकी, उनका उपयोग जो है इनकी उपस्थिति से वस्तुएं दिखाई देती हैं। अवरक्त विकिरण विलियम हर्शेल द्वारा इसकी खोज की गई थी। फोटोग्राफी में, सिकाई में एवं टीवी में रिमोट कंट्रोल में इसका उपयोग किया जाता है। लघु रेडियो तरंगे, इसका उपयोग का, इसकी खोज हेनरिक हर्ट्ज द्वारा किया गया था। इसका उपयोग जो है रेडियो, टेलीविजन, रडार एवं टेलीफोन में किया जाता है। दीर्घ रेडियो तरंगे, इसकी खोज मार्कोनी ने किया था। रेडियो एवं टेलीविजन के प्रकाशन में, प्रसारण में इसका उपयोग किया जाता है। दीर्घ रेडियो तरंगे वायुमंडल की किस परत से परिवर्तित हो, होती हैं? तो ये आयन मंडल से परिवर्तित होती हैं। कूलिज नलिका, जिसको ट्यूब कहते हैं, का उपयोग, प्रयोग कौन सी किरणें उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? एक्स किरणों को उपयोग, प्रयोग करने के लिए, उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। कूलिज नलिका का प्रयोग कौन सी किरणें उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तो एक्स किरणें उत्पन्न करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कोबाल्ट सिक्सटी सामान्यतः विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है, क्यों? क्यों होता है? गामा किरणें। बंद चूल्हे में किसका प्रयोग किया जाता है? सूक्ष्म तरंगों का। सुदूर संवेदी युक्ति नियंत्रण एक अंतर्निर्मित स्रोत होता है अवरक्त किरण का। दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तरंग दैर्ध्य। निगमन वस्तुओं का पता लगाने के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले उपकरण को सोनार कहते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो आ जाता है बायो से, यह है पोषण।
मानव शरीर में किस पोषक के तत्व की कमी के कारण शारीरिक वृद्धि धीमी होती है? प्रोटीन की कमी के कारण। विटामिन ए का मुख्य स्रोत क्या है? दूध। प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता किस खाद्य पदार्थ में होती है? तो मूंगफली में। शरीर में त्वचा के नीचे विद्यमान वसा शरीर की ऊष्मा के ह्रास के विरुद्ध अवरोधक का कार्य करती है। शरीर में ऊतकों यानी टिश्यू का निर्माण किस पोषक तत्व से होता है? तो प्रोटीन से। किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? विटामिन डी को। कौन सा एंजाइम प्रोटीन के पाचन में सहायक है? ट्रिप्सिन। सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन की उपयुक्त दैनिक मात्रा कितनी होनी चाहिए? लगभग 45 ग्राम। स्तनपान कराने वाली महिला माँ को प्रतिदिन आहार में लगभग 70 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। लार सलाइवा किसके पाचन में सहयोग करता है? स्टार्च के। अलसी तीसी किसका प्रचुर स्रोत है? ओमेगा थ्री वसीय अम्ल का। मानव शरीर में पाचन की अधिकांश क्रिया किस अंग में संपन्न होता है? छोटी आंत में। मांस की तुलना में मछली को सुपाच्य और लाभदायक क्यों माना जाता है? क्योंकि यह बहु असंतृप्त वसा अम्ल के कारण। दूध किस बैक्टीरिया के कारण खराब हो जाता है? तो यह है लैक्टोबैसिल्स के कारण। फास्फोरस शरीर में अम्लीयता एवं क्षारीयता के मध्य संतुलन बनाए रखता है। पालक के पत्तों में किस पोषक तत्व का की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो वो लौह की, यानी आयरन की। कौन सा एंजाइम एंजाइम दुग्ध प्रोटीन को पचाने में सहायक है? रेनिन रेनिन। मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है यकृत में। अधिकांश प्राणियों में जीवित पदार्थ का लगभग 80 परसेंट पदार्थ क्या होता है? तो वो होता है प्रोटीन। पपीता में कौन सा विटामिन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो वो होता है विटामिन सी। शरीर में अवशोषित होने वाले पोषक पदार्थों से भंडारण के लिए आवश्यकता से अधिक वसा का संश्लेषण कर लिया जाता है। आगे देखते हैं हम जरा सा। दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त कैल्शियम और पोटेशियम तत्व सम्मिलित होते हैं।
नेक्स्ट, प्रोटीन की अधिक अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? तो वो होता है सोयाबीन में। सोयाबीन में प्रोटीन की सबसे अधिकतम मात्रा पाई जाती है। अल्फा कैरेटिन नामक प्रोटीन शरीर के किस अंग में पाया जाता है? त्वचा में। अल्फा कैरेटिन कहाँ पर पाया जाता है? तो वो त्वचा में यानी स्किन में पाया जाता है। गेहूं में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ होता है ग्लूटेन। गाय का दूध कैरोटीन की उपस्थिति के कारण हल्के पीले रंग का होता है। गाय का दूध हल्के पीले रंग का क्यों होता है? उसमें कैरोटीन की उपस्थिति के कारण ये हल्के पीले रंग का होता है। दूध का श्वेत रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो ये होता है कैसिन नामक प्रोटीन की उपस्थिति के कारण। किसमें विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक होती है? संतरा में। विटामिन डी का प्रमुख स्रोत क्या है? तो सूर्य की किरणें। किस विटामिन का निर्माण हमारे शरीर में होता है? विटामिन बी, डी और बी थ्री का। विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है? Vitamin B six. Vitamin B six जो है किसी भी सपने को ज़्यादा देर तक याद रखने में हमें सहायता करता है। सब्जियों से मुख्यतः हमें प्राप्त होता है क्या? विटामिन्स। एक गिलास पानी पीने से कितनी कैलोरी मिलती है? शून्य। बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे क्यों हो जाते हैं? एम, एमाइलेज की उपस्थिति के कारण। एमाइलेज की उपस्थिति के कारण। दूध में कौन सा सैकेराइड उपस्थित होता है? लैक्टोज। किस विटामिन की कमी से स्कर स्कर्वी रोग हो जाता है? स्कर्वी रोग हो जाता है तो विटामिन सी के कारण जो है स्कर्वी रोग होता है। तो दोस्तों, अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा और ये जो मेरा प्रयास है वो आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है। हेपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो ये यकृत को। विटामिन के की विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में होती है? तो ये प्रोथ्रोम्बिन में। पौधे व जंतु में कार्बोहाइड्रेट का संचयन किस रूप में होता है? पौधे में स्टार्च के रूप में तथा जंतुओं में ग्लूकोजन के रूप में। विटामिन होते हैं आवश्यक कार्बन कार्बनिक यौगिक जिनका संश्लेषण शरीर में नहीं होता है।
चलिए आगे देखते हैं। कैसिमिर कम्फ फंक ने किस पोषक तत्व की खोज की थी? तो विटामिन का। किसने? विटामिन की खोज किसने की थी? कैसिमिर फंक ने। विटामिन ए से संपन्न किस खाद्य पदार्थ को, विटामिन ए से संपन्न खाद्य पदार्थ कौन सा है? तो यह है कॉड यकृत तेल, शकरकंद, गाजर, पालक आदि। मनुष्य में विटामिन ए की कमी से रतौंधी, शारीरिक वृद्धि व भार में कमी, कॉर्निया तथा त्वचा संबंधी रोग उत्पन्न होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग। विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? साइनो कोबाय कोबालामिन। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin C. घाव के भरने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? Vitamin C. Cheilosis नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन बी टू की कमी से किलोसिस नामक होता है। थायमीन किसका रासायनिक रूप है? विटामिन बी वन का। जल में कौन सा विटामिन घुल घुलनशील होता है? विटामिन बी और सी। पेलाग्रा और स्कर्वी क्रमश किन विटामिनों की कमी के कारण होता है? विटामिन बी थ्री और विटामिन सी के कारण ये रोग होते हैं। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेटस। हड्डियां कमजोर हो जाती हैं इससे, विटामिन डी की कमी से। रक्त का थक्का बनने में विटामिन के की आवश्यकता होती है। किस विटामिन की कमी से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली तथा जनन क्षमता कम हो जाती है? एस्बॉर्की एस्कॉर्बिक अम्ल। संक्रमण रोधी विटामिन किसे कहते हैं? विटामिन ए को। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में। अनाज के छिलके में मुख्यतः कौन सा विटामिन पाया जाता है? थायमीन यानी बी वन। चलिए आगे देखते हैं। भोजन में रेशों का महत्व। भोजन में रेशों की अधिकता पाचन क्रिया में सहायक होती है। रेशे युक्त भोजन में ग्लूकोज की मात्रा कम होती है, जिससे आंतों में ट्यूमर बनने की संभावनाएं कम हो जाती है। विटामिन डी की अनुपस्थिति से शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है।
चलिए आगे देखते हैं। दीर्घ मात्रिक खनिज, ये खनिज तत्व क्या है और इनका महत्व क्या है। कैल्शियम, दांत, दांतों और अस्थियों की रचना, रुधिर स्कंद, तंत्रिकाओं एवं पेशियों के कार्य। यानी कि कैल्शियम जो है ये दांतों के लिए, हमारी अस्थियों के लिए और साथ ही साथ में हमारी तंत्रिकाओं और हमारी पेशियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। फास्फोरस, दांतों और हड्डियों की रचना में, अम्ल क्षार संतुलन बनाने में फास्फोरस का योगदान होता है। गंधक, अनेक अमीनो अम्लों तथा कुछ हार्मोन्स एवं विटामिन का घटक होता है। पोटेशियम अम्ल क्षार संतुलन, जल संतुलन, तंत्रिकाओं की कार्यिकी। कैलोरिन, जठर रस का अम्ल क्षार संतुलन, सोडियम अम्ल क्षार संतुलन, जल संतुलन और तंत्रिकाओं की कार्यिकी में इसका योगदान होता है। मैग्नीशियम ग्लाइकोलाइसिस तथा एटीपी पर आश्रित अनेक उपापचयी क्रियाओं के एंजाइमों का संघटक होता है ये। तो चलिए देखते हैं आगे। खनिज और इधर इसके प्रमुख स्रोत दिया हुआ है। तो खनिज जो है वो लौह खनिज का मुख्य स्रोत क्या है? केला और खजूर। पोटेशियम, पोटेशियम में का जो मुख्य स्रोत है वो है पालक। आयोडीन, आयोडीन युक्त सामान्य नमक। कैल्शियम का जो मुख्य स्रोत है दूध एवं अंडा। यहाँ से आपको कैल्शियम की भरपूर मात्रा मिल सकती है। कौन सा तत्व किडनी में पथरी के को बनने से रोकता है? तो मैग्नीशियम जो है वो किडनी में पथरी को बनने से रोकता है। कौन सा फल स्कर्वी रोग के उपचार में उपयोगी होता है? तो ये होता है आंवला। एक संतुलित आहार में विभिन्न पोषक तत्वों को तत्व किस अनुपात में होने चाहिए? तो एक अनु एक बटा दो अनुपात में प्रोटीन, एक बटा चार में वसा एवं थ्री बटा पाँच में कार्बोहाइड्रेट ये होने चाहिए एक संतुलित आहार में। किस पोषक तत्व से प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो वो है वसा। वसा से आपको सबसे ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त होती है। किसकी कमी से क्रिटिनिज्म यानी मंदबुद्धि एवं बौना रोग हो जाता है? तो वो आयोडीन की कमी से। तो आयोडीन नमक आप खाइएगा ज़्यादा।
कौन सा विटामिन शरीर को रोगों से प्रतिरक्षा प्रदान करता है? तो वो है विटामिन ए। विटामिन ए जो है वो शरीर, हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये हमारे शरीर में प्रतिरक्षा का काम करता है। यहाँ पर दे रखा है विटामिन्स के कार्य, तो देख लेते हैं कि कौन-कौन से विटामिन हैं और उनके क्या-क्या काम हैं और उनकी कमी के कारण क्या-क्या प्रभाव होते हैं और विटामिन्स के मुख्य स्रोत क्या-क्या हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। विटामिन उपापचयी प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ये विभिन्न रोगों से शरीर की रक्षा करते हैं। तो यहाँ पर दे रखा है विटामिन के नाम, यहाँ पर स्रोत और यहाँ दे रखा है कार्यकी पर प्रभाव और कमी के, कमी का प्रभाव। तो देखिए विटामिन ए ये जो है कैरोटीन युक्त फल खाने से यकृत व अंतराई श्लेष्मा की कोशिकाएं हैं। दृष्टि रोगों का संश्लेषण करता है एपिथेलियम और कॉर्निया व त्वचा की कोशिकाओं का विकास अवरुद्ध होने लगता है। जब हमारे शरीर में विटामिन बी की कमी होती है तो हमारे यहाँ कॉर्निया एवं त्वचा की कोशिकाओं का विकास अवरुद्ध होने लग जाता है। विटामिन डी ये किस किस से मिलता है? मक्खन, यकृत, मछली का तेल, इनसे हमें विटामिन डी की प्राप्ति होती है। कैल्शियम व फास्फोरस का उप उपापचय और सूखा रोग जो है इसकी कमी से होता है। विटामिन ई तेल, गेहूं, अंडे की जर्दी से होता है, जर्दी से ये पूरा मिल, हमें मिलता है। कोशिका कला की सुरक्षा, जनन क्षमता में वृद्धि, पेशीय की पेशियों की क्रियाशीलता में वृद्धि होती है। अगर हमारे शरीर में विटामिन ई की कमी होगी तो इससे होगा जनन क्षमता में कमी आएगी, इथिपीलियम कमज़ोर हो जाएगा। विटामिन के, विटामिन के जो है हमें कहाँ से मिलता है? हरी पत्तियों, पत्तीदार सब्जियाँ, अंडा, यकृत, टमाटर, गोभी, सोयाबीन, ये सारी चीज़ों से जो है हमें विटामिन के की प्राप्ति होती है। प्रभाव क्या पड़ता है? यकृत में प्रोथ्रोम्बिन का संश्लेषण होता है। चोट पर रक्त का थक्का ना जमने से अधिक रक्तस्राव हो सकता है। यदि हमारे शरीर में विटामिन के की कमी होगी तो ऐसे में जब हमारे शरीर में अगर चोट लगेगा तो वो ब्लड जो है वो जमेगा नहीं और बहुत ज़्यादा ब्लड बहने लगेगा।
यहाँ पर दे रखा है जल में घुलनशील कुछ विटामिन हैं, थायमीन जिसको हम विटामिन बी वन के नाम से भी जानते हैं, और ये कहाँ से मिलता है? तो अनाज, फलियां, सोयाबीन, अंडा, मांस के साइनाइज के घटक से। प्रभाव क्या पड़ता है इसका? कार्बोहाइड्रेट एवं वसा उपापचयी क्रियाओं के सह एंजाइम का संगठक होता है, और इसकी कमी के कारण क्या होता है? तो बेरी बेरी नामक रोग मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बेरी बेरी नामक रोग किसकी कमी के कारण होता है या किस विटामिन के कमी के कारण होता है? तो बी वन या फिर थायमिन के कारण। किलोसिस रोग कहाँ, किसकी कमी के कारण होता है? बी टू इसकी कमी के कारण। और इसका स्रोत क्या है? पनीर, अंडा, ईस्ट, हरी पत्तियां, दूध, मांस इत्यादि। इसके अलावा पेलग्रा रोग, पेलाग्रा रोग, तो ये जो है निकोटिनिक अम्ल के कारण होता है, और ये मांस, यकृत, मछली, अंडा, दूध, मटर, मेवा, फलियां, इन सब में पाया जाता है। तो आप इसको एक बार रीड कर लीजिए, इसमें कुछ समझाने लायक है नहीं कि मैं आपको समझाऊं, तो इसको आप एक बार रीड कर लीजिएगा। नेक्स्ट आते हैं हम हिस्ट्री में मध्यकालीन इतिहास, जिसमें टॉपिक दिया गया था ग्यारह टॉपिक्स में से एक था विजयनगर साम्राज्य। इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ते हैं। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की थी? तो ये स्थापना की गई थी वर्ष तेरह सौ छत्तीस में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों के द्वारा। विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? तो बुक्का प्रथम ने अपना दूत जो है वो किसके पास भेजा था? तो चीन के सम्राट के पास अपना दूत भेजा था। अभिलेखों में विजयनगर के किस शासक को पूर्वी, पश्चिमी व दक्षिणी सागरों का स्वामी कहा गया है? बुक्का प्रथम को। हरिहर ने विजयनगर, जिसे हम्पी के नाम से जाना जाता है, को अपना द्वितीय राजधानी बनाया। विजयनगर के ध्वंसावशेष पर हम्पी विद्यमान है। विजयनगर का पहला शासक कौन था जिसने बहमनियों से गोवा को छीना? वो था हरिहर द्वितीय। प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? तो वो है हम्पी में।
विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किसके साथ किया था? कुली कुतुब शाह के साथ। यहाँ पर दिया गया है वंश, संस्थापक, समय और अंतिम शासक। ये चार वंश रहे हैं विजयनगर साम्राज्य में, उन चारों के बारे में सबसे पहला था संगम वंश। इसके संस्थापक जो रहे हैं वो हरिहर प्रथम थे। 1336 से 1356 ईस्वी तक संगम वंश का काल रहा और विरूपाक्ष द्वितीय जो है इसके अंतिम शासक थे। इसके बाद आता है संगम वंश के बाद सालुव वंश और इसके जो संस्थापक रहे हैं सालुव नरसिंह, और 1485 से 1505 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा, मतलब इस वंश का शासन रहा। और इम्माडी नरसिंह जो है इसके लास्ट शासक यानी अंतिम शासक थे। उसके बाद आता है सालुव के बाद तुलुव वंश, जिसके शासक थे वीर नरसिंह, और 1505 से 1570 ईस्वी तक तुलुव वंश का शासन विजयनगर साम्राज्य पर रहा। और सदाशिव राय जो थे वो अंतिम शासक थे तुलुव वंश के। अराबिडू, अराबिडू वंश जो था उसके संस्थापक थे तिरुमल। 1570 के बाद इन्होंने शासन किया और इसका जो अंतिम शासक था वो रंग तृतीय। तो ये चार महत्वपूर्ण शासक रहे हैं, चारों शासक के संस्थापक और अंतिम शासक जरूर याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं। विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? तो ये था भू राजस्व। कृष्णदेव राय के दरबार में आठ तेलुगु कवियों को क्या कहा जाता था? तो अष्ट दिग्गज के नाम से उनको जाता, जाना जाता था। तालीकोटा, जिसको राक्षस, राक्षसी तंगड़ी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो ये 1565 ईस्वी में हुआ था। यहाँ पर विजयनगर साम्राज्य के राजवंश दे रखा है, यात्री, देश, शासक एवं विवरण। निकोलो कॉन्टी इटली देश के थे। देवराय प्रथम जो शासक था उसके शासनकाल में ये यात्री आए थे और विजयनगर शहर का वर्णन जो है इन्होंने किया था। तो ये अब्दुल रजाक जो है वो फारस के यात्री थे, देवराय द्वितीय के शासनकाल में आए थे और विजयनगर सचिवालय का वर्णन इन्होंने किया था। पायस जो पुर्तगाल से आए थे, कृष्णदेव राय के समय वो आए थे और विजयनगर के शिल्प व व्यापार का वर्णन किया था। बारबोसा इंपॉर्टेंट है, पुर्तगाली यात्री था जो कृष्णदेव राय के शासनकाल में आया था, जिसने सती प्रथा का वर्णन किया था।
सीजर फेडरिक पुर्तगाली, जिसने सदाशिव राय के शासनकाल में यात्रा की थी और विजयनगर साम्राज्य का वर्णन किया था। नूनिज पुर्तगाली यात्री और उच्युत अच्युत देवराय के शासनकाल में आए थे और इन्होंने भी सती प्रथा का वर्णन किया था। निकितिन रूस के यात्री थे और ये मोहम्मद तृतीय के शासनकाल में आए थे, जिन्होंने विजयनगर की असमानताओं का वर्णन जो है अपने यात्रा वृत्तांत में इन्होंने किया था। प्रसिद्ध विजयनगर शासक कृष्णदेव राय के अधीन किस साहित्य का स्वर्ण युग था? तो वो था तेलुगु। जब राजा वाडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? वेंकट द्वितीय। अपनी मधुरा विजय कृति में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन करने वाली कवित्री कौन थी? गंगा देवी। होयसलों की प्राचीन राजधानी द्वार समुद्र का वर्तमान नाम क्या है? तो हॉलबिड। विजयनगर की प्राचीन राजधानी के स्रोत किन खंडरों से मिलते हैं? हम्पी के खंडरों से। वैदिक ग्रंथों के भाष्यकार सायण को आश्रय प्रदान किया गया विजयनगर राजाओं द्वारा। यहाँ पर राज्य संस्थापक, स्थापना, राजवंश, राजधानी और उसका विलय जो है वो दिया गया है। तो बरार राज्य जो है, संस्थापक कौन था इसका? इमाद शाह। चौदह सौ चौरासी में इसकी स्थापना की गई थी। राजवंश इमाद शाही राजधानी जो था ये गाबिलगढ़ था। ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको एक बार आप रीड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट जो हमारा लास्ट टॉपिक है आज का, सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति सॉरी। और ये हमारे आज इस वीडियो का लास्ट टॉपिक होगा। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुई थी? तो मेरठ में 10 मई अठारह सौ सत्तावन से। चौंतीसवीं रेजिमेंट के सिपाही मंगल पांडे ने किस स्थान पर विद्रोह किया था? बैरकपुर में, पश्चिम बंगाल। वर्ष अठारह सौ सत्तावन में के स्वाधीनता संग्राम के प्रतीक क्या थे? कमल और रोटी। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के राजद्रोह सॉरी वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालीन कारण क्या था? एनफील्ड राइफल में चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कारण था, एक तरीके से तत्कालीन कारण इसी को हम मान सकते हैं।
इसके अलावा और भी महत्वपूर्ण कारण थे, जैसे कि अंग्रेजों की शोषणकारी आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक एवं प्रशासनिक नीतियाँ, ये भी महत्वपूर्ण कारण थी जिसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जन्म दिया। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे लॉर्ड कैनिंग, और इन्हीं के शासनकाल में भारत में अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह हुआ था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो थे पामस्टन। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना कौन सी थी? सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। और हुआ क्या था कि मेरठ से बैरकपुर छावनी से ये सैनिक उठे और दिल्ली की तरफ कूच कर गए। दस मई को वहाँ से निकले थे, ग्यारह मई को ये जो है दिल्ली में पहुँच जाते हैं और दिल्ली के लाल किले पर ये कब्जा कर लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लेने वाले सर्वाधिक सैनिक किस राज्य क्षेत्र से थे? तो वो थे अवध राज्य से सबसे ज़्यादा। आगे देखते हैं हम, अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो लॉर्ड कैनिंग ने, क्योंकि इनके शासनकाल में ही विद्रोह हुआ था तो इन्होंने ही इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। केंद्रीय संगठन की कमी तथा सुनियोजित रणनीति के अभाव में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह असफल रहा था। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व किस महिला ने किया था? बेगम हजरत महल ने। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि किस शहर से किस नेता ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया और नेतृत्व किया था। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वाधीनता संघर्ष में प्रमुख भूमिका निभाने वाली रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो वाराणसी में। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में किसने पराजित किया था? कैप्टन ह्यूरोज ने। असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? इसके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं देता, तो जरा ध्यान दीजिएगा इसके ऊपर। असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? दीवान मनीराम दत्त। फैजाबाद से विद्रोह कर रहे किस क्रांतिकारी को पकड़ने के लिए अंग्रेजों ने पचास हजार रुपये इनाम रखा था? तो वो थे मौलवी अहमदुल्लाह। कानपुर से विद्रोह का नेतृत्व कर रहे नाना साहेब ने किसे अपना सेनापति बनाया था? तांत्या टोपे को। इनका जो वास्तविक नाम था रामचंद्र पांडुरंग था।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने किसे अपना सेनापति नियुक्त किया था? तो बख्त खां को। ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान रखिएगा आप। यहाँ पर देख लेते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख केंद्र और प्रमुख विद्रोही नेता। तो यहाँ पर दिल्ली विद्रोही नेता थे बहादुर शाह द्वितीय और उनके सेनापति जो थे बख्त खां। और दमनकर्ता कौन था? तो दमनकर्ता ये जरूर याद रखिएगा, डेट भले ही आप याद ना रखें तिथि की विद्रोह की, लेकिन दमनकर्ता जरूर याद रखिएगा। और विद्रोही, विद्रोही नेता, तो दमनकर्ता जो थे निकलसन और हडसन जो थे, दिल्ली में विद्रोह को किसने दबाया था? निकलसन और हडसन ने। लखनऊ में जो विद्रोही नेता थे वो कौन थे? बेगम हजरत महल और बिरजिस कादिर। और इसको किसने दबाया था? कॉलिन कैंपबेल ने। झांसी या ग्वालियर से कौन थी? तो झांसी से थी रानी लक्ष्मीबाई और ग्वालियर से तांत्या टोपे, और इसको दबाया था जनरल ह्यू रोज ने। कानपुर से थे नाना साहब और तांत्या टोपे, इनको दबाया था कॉलिन कॉप कैंपबेल ने। इलाहाबाद से लियाकत अली खान थे, इसको बनाया था कर्नल नील ने, इसका दमन किया था। फैज़ाबाद से मौलवी अहमदुल्ला थे और कर्नल नील ने जो है इस विद्रोह को यहाँ पर दबाया था फैज़ाबाद में। जगदीशपुर, ये ध्यान रखिएगा बिहार से रिलेटेड है तो इसको जरूर याद रखिएगा। जगदीशपुर से कुंवर सिंह और अमर सिंह, ये दो प्रमुख नेता थे और इसको किसने दबाया था तो ये भी आप जरूर याद रखिएगा। तो इसको दबाया था विलियम टेलर और विसेंट ऑयर ने। बरेली से खान बहादुर खां थे और इसको दबाया था विसेंट ऑयर ने। फतेहपुर से अजीमुल्ला थे और जनरल रेनॉड ने इस विद्रोह को दबाया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल शासक बहादुर शाह जफर थे। इन्हें इस विद्रोह का अखिल भारतीय नेता माना गया था। चलिए लास्ट पेज रह गया है, अब देख लेते हैं इसको भी जल्दी से। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के पश्चात भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन पारित किया गया। इसके माध्यम से भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से निकलकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला गया। तो ब्रिटिश क्राउन के हाथों में भारत का शासन कब जाता है? तो अठारह सौ अट्ठावन में। महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने के लिए घोषणा कब की थी? एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन, याद रखिएगा। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के पश्चात भारतीय सेना का पुनर्गठन के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? पील आयोग का।
चलिए, वर्ष अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम के द्वारा किसे भारत का प्रथम वायसराय बनाया गया था? लॉर्ड कैनिंग को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कौन सा शायर अंग्रेजों का आलोचक था? मिर्जा गालिब। याद रखिएगा, भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग तथा जमींदारों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तटस्थता बनाए रखी थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों पर भारतीय भाषा में लिखने वाला प्रथम भारतीय कौन था? सर सैयद अहमद खां। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व जगदीशपुर के जमींदार वीर कुंवर सिंह द्वारा किया गया था। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बीपीएससी या फिर बिहार एसआई एग्जाम्स के लिए। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? ग्वालियर के सिंधिया ने। इन्होंने अंग्रेजों की अधिक सहायता की थी। अठारह सौ सत्तावन पर आधारित प्रमुख पुस्तकें रही हैं और उनके लेखक रहे हैं। The great rebellion Ashok Mehta ने लिखा था। First war of first war of Indian independence ये लिखा था विनायक विनायक दामोदर सावरकर ने। 1857 एस एन सेन द्वारा लिखा गया था और Sepoy Mutiny and the Revolt of 1857 R C Majumdar द्वारा लिखा गया था। History of Indian Mutiny T R Holmes द्वारा, रिवेलियंस अठारह सौ सत्तावन पी सी जोशी द्वारा और causes of the Indian Revolt Sir Syed Ahmad Khan द्वारा ये लिखा गया था। रानी लक्ष्मीबाई के मृत्यु पर ह्यूरोज ने कहा था, भारतीय विद्रोहियों में वह अकेली पुरुष थी। तो ये कोटेशन याद रखिएगा कि किसने और किसके लिए ये कोटेशन कही थी। तो रानी लक्ष्मीबाई के लिए सर ह्यूरोज ने ये कोटेशन कहा था, ये वक्तव्य कहा था। चलिए ये देख लेते हैं, उसके बाद में वीडियो को हम समाप्त करेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा। किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा कही थी? तो बी डी सावरकर ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा किसने दी थी? तो सर जेम्स ऑट्रम और डब्ल्यू टेलर ने। तथाकथित प्रथम प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय न ही स्वतंत्रता संग्राम था, यह किसका कथन था? तो आर सी मजुमदार का। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? एस एन सेन, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन नामक पुस्तक लिखी थी।
अट्ठारह सौ सत्तावन पर आधारित प्रमुख मत, यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन, किस व्यक्ति ने अट्ठारह सौ सत्तावन के संदर्भ में क्या-क्या की चीज़ें कही है। तो इतिहासकार डॉक्टर एस एन सेन ने क्या कहा था, जो कुछ धर्म के लिए लड़ाई के रूप में प्रारंभ हुआ वह स्वतंत्रता संग्राम के रूप में समाप्त हुआ। अशोक मेहता का कथन था, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का स्वरूप राष्ट्रीय था। बी डी सावरकर ने क्या कहा था, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह एक सुनियोजित राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था। आर सी मजूमदार, तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय संग्राम ना तो प्रथम, ना ही राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। ये कथन किसका था, तो आर सी मजूमदार का। सर जॉन लॉरेंस ने क्या कहा था, यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। और बेंजामिन डी इजरायली ने क्या कहा था, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था। इसके अलावा पी रॉबर्टसन, इन्होंने क्या कहा था, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह केवल एक सैनिक विद्रोह था जिसका तत्कालीन कारण चर्बी युक्त कारतूस था। टी आर होम्स, यह सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष था। डब्ल्यू टेलर और जेम्स ऑट्रम इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, यह अंग्रेजों के विरुद्ध मुसलमानों का षड्यंत्र बताया गया था इसको। और रीज ने यह ईसाई धर्म के विरुद्ध एक धर्म युद्ध था, ये रीज महोदय महोदय ने कहा था। तो दोस्तों चलिए आज हम अपना वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।